Hello everyone, in this video we will discuss a short story और जिसका नाम है Very Lonely She and this is written by Motilal Jyotwani. अगर हम इस स्टोरी की करेक्टर्स की बात करें तो इसमें मेनली तीन ही करेक्टर्स हैं। पूरन मौसी जो कि प्रोटोगोनिस्ट हैं इस स्टोरी की, विमला और मनोहर। विमला और पूरन मौसी दोनों सिस्टर्स होती हैं और मनोहर विमला का बेटा होता है। और जो पूरन है वो मौसी लगती है मनोहर की और इसीलिए इनके नाम को रिप्रेजेंट किया गया है पूरन मौसी के नाम से। ये स्टोरी रिप्रेजेंट करती है एक विडो ओल्ड एज लेडी की सिचुएशन को कि किस तरह से उन्होंने अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया है। उनकी जो मैरिड लाइफ थी वो अच्छी नहीं थी और उनके हस्बैंड ने उन्हें छोड़ दिया था। वहाँ से आने के बाद वो अपने पेरेंट्स के साथ रहती हैं और उनकी भी कुछ टाइम बाद डेथ हो जाती है and now she is alone, उनके पास कोई भी नहीं है और ना ही कोई रिलेशंस हैं और ना ही कोई रिश्ते बचे हैं। इसी बीच जो हमारा नेक्स्ट करेक्टर है मनोहर, वो उनसे मिलने के लिए आता है जो कि उनकी बहन विमला का बेटा होता है। और यहाँ पे उनको पता चल जाता है कि जो मनोहर है वो भी कहीं ना कहीं उनको एहसास दिलाता है कि वो बहुत ज़्यादा अलोन है, बहुत ज़्यादा अकेली हैं इस वर्ल्ड में। सो स्टार्ट करते हैं इस स्टोरी को। सो, इस स्टोरी का जो नरेटर है वो है मनोहर, जो कि बेटा होता है विमला का। और इसमें दिखाया गया है इंटर रिलेशन बिटवीन मनोहर और पूरन मौसी कि किस तरह से उन दोनों के आपस में रिलेशन है। और इसमें ये भी दिखाया गया है कि किस तरह से जो पूरन मौसी है उनका रिलेशन है सोसाइटी को लेकर, उन्हें एक तरह से इग्नोर किया गया है, चाहे वो रिलेशंस हों या फिर उनके इन लॉज हों या फिर उनका हस्बैंड हो। पूरन मौसी के हस्बैंड ने उन्हें छोड़ दिया है। After after that she lives with her parents, but कुछ टाइम बाद ही उनके पेरेंट्स की डेथ हो जाती है और वो दोबारा से अलोन हो जाती हैं क्योंकि अब उनके पास कोई रहने वाला नहीं है, ना ही बच्चे हैं उनके पास और ना ही उनका हस्बैंड है और ना ही अब उनके पेरेंट्स हैं। शी हैज़ नो अर्निंग, अब उनके पास अर्निंग्स भी नहीं बची है कि जिससे वो अपना सर्वाइवल चला सके, अपने आप को मील दे सके या फिर अपनी बेसिक रिक्वायरमेंट, अपनी बेसिक नीड्स को फुलफ़िल कर सके। क्योंकि जब अर्निंग का सोर्स नहीं है, मेनली होता है पैसा, अगर पैसा ही नहीं है तो अपने सर्वाइवल को कोई भी इंसान नहीं चला सकता। तो वही सिचुएशन यहाँ पे प्रेजेंट की है पूरन मौसी के करेक्टर से मोतीलाल जी ने। कुछ सालों पहले, अब स्टोरी जो है वो कुछ सालों पहले चली जाती है और वो रिमाइंड करती हैं, याद करती हैं कि वो वुमेन का एक इंस्टीट्यूट चलाती थी पूरन मौसी जब वो अपनी यंग एज में थी, जहाँ पे वुमेन को टेलरिंग का काम सिखाती थी, बटनिंग का काम सिखाती थी, या फिर हम कह सकते हैं कि जो बेसिक स्किल्स थी जिससे इंसान पैसे कर अर्न कर सकता है, वो सारी जो स्किल्स थी वो दूसरी लेडीज़ को सिखाती थी। लेकिन अब वो एल जब ओल्ड एज में आ गई तो उनसे वो काम हैंडल नहीं होता था और जो मशीन्स थी उन्होंने उन्हें बेच दिया और जो उनका इंस्टीट्यूट था उसे भी बेच दिया।
पॉवर्टी इतनी ज़्यादा थी कि जो उससे पैसे मिले वो पैसे भी उनके ख़त्म हो गए धीरे धीरे बेसिक नीड्स को पूरी करते करते ही। अर्निंग का एक ही सोर्स था उनके पास, वो था रेंट, जो कि उनके हाफ घर का आता था। एक कंप्लीट घर होता है जिसके हाफ पोर्शन में वो रहती थी और उसी के हाफ पोर्शन में उन्होंने रेंट पे दिया हुआ था और उसका जो रेंट आता था उसी से वो अपनी बेसिक रिक्वायरमेंट्स को फुलफ़िल करती थी। जो रेंट था वो इतना ज़्यादा नहीं था कि वो अपनी ज़रूरतें पूरी कर सके। And her financial condition was not good. She is not having modern equipment, क्योंकि जो लैकनेस थी मनी की उसकी वजह से वो मॉडर्न इक्विपमेंट को कभी खरीद ही नहीं पाई। But she do all the household chores with the full of self respect. इसमें एक चीज़ इन्होंने हाईलाइट की है कि जो पूरन मौसी है उनमें बहुत ज़्यादा जो सेल्फ रिस्पेक्ट है हम कह सकते हैं वो बहुत ज़्यादा उनके अंदर भरा हुआ है। वो अपने आप की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करती हैं और सेल्फ रिस्पेक्ट की वजह से ही जब उनके हस्बैंड ने उन्हें छोड़ दिया तो वो दोबारा उस घर में नहीं गई। हालांकि जो उनकी सिचुएशन थी वो ज़्यादा अच्छी नहीं है अभी भी। उनके पेरेंट्स की डेथ के बाद वो बिल्कुल अकेली हो गई, लेकिन फिर भी सेल्फ रिस्पेक्ट की वजह से वो दोबारा से अपने इन लॉज के पास नहीं गई, अपने हस्बैंड के पास नहीं गई। यहाँ पे वो थोड़ा सा एक मोमेंट को शो करती हैं, अपने पास्ट को याद करती हैं और बोलती हैं कि यहाँ पे बताया गया है कि एक बार जो इनका ब्रदर इन लॉ था उसका बेटा जिसकी एज ज़्यादा नहीं, वो एक चाइल्डहुड एज पे था, उसने बोला for God sake leave us alone. तो ये जो वर्ड्स हैं ये कहीं ना कहीं उनको बहुत ज़्यादा हर्ट करते हैं। ये जो सेंटेंस है उनको बहुत ज़्यादा हर्ट करता है पूरन मौसी को और वो अपने घर को छोड़ के चली आती हैं, दोबारा वहाँ नहीं जाती। यहाँ पे दिखाया गया है कि, कि कि कैसे एक छोटा सा बच्चा जिसके दिमाग में इतनी बातें आ गई कि वो अपनी आंट को, अपनी चाची को इस तरह से बातें बोल सके। अब जो उनकी कंडीशन है वो अकेली रहती हैं और उनके पास रहने वाला कोई नहीं है, ना तो उनकी बातें सुनने वाला और ना ही उनसे बातें करने वाला। वंस अ डे जो मनोहर है वो कहीं घूमने जाता है और बीच में ही अपनी मौसी पूरन मौसी से मिलने आ जाता है। He is very decent and innocent. कहीं ना कहीं वो बच्चा होता है और उसका जो अट्रैक्शन होता है वो अपनी मौसी के टूवर्ड्स होता है, इसीलिए वो यहाँ पे उनसे मिलने चला आता है। Puran Mausi feels happy to see Manohar, क्योंकि बहुत टाइम के बाद उनसे कोई मिलने आता था, मिलने आता है। नॉर्मली जो रिलेटिव्स हैं वो इन्हें इग्नोर ही करते आए हैं। जब वो लाइफ के बारे में पूछता है then she replies life become the way you mould it. This is the exact lines of Puran Mausi. और यहाँ पे जो राइटर है वो शो करते हैं कि जो पूरन मौसी है अभी भी कहीं ना कहीं होप लेके बैठी है और जो सेल्फ रिस्पेक्ट है वो उनके अंदर बिल्डअप है।
She is in peaceful mind और वो जो लाइफ है, चाहे वो अलोन लाइफ है, वो उसके बारे में भी ज़्यादा नहीं सोचती और बहुत शांति से रहती हैं। उनके पास कोई बिटरनेस नहीं है। बिटरनेस जो उनका पास्ट था, चाहे वो हस्बैंड को लेके था, इन-लॉज को लेके था, या फिर जो उनके पेरेंट्स की डेथ हो गई उसके बाद वो अकेली हो गई उसको लेके था, या जो रिलेटिव्स थे जिन्होंने हमेशा उन्हें इग्नोर किया, इन सबको लेके वो कभी भी बिटरनेस से नहीं भरी थी, ना ही इनके बारे में कुछ गलत सोचती और बोलती थी। जो रिश्तेदार हैं, जो रिलेटिव्स हैं, कभी बहुत अच्छे फ्रेंड्स हुआ करते थे इनके और इनसे मिलने भी आते थे, लेकिन अब यहाँ पे दिखाया गया है कि जो सिचुएशन है, जब इंसान गरीब होता है, जब पुअर होता है या फिर उसका इकोनॉमिक स्टेटस अच्छा नहीं होता, तो जो फैमिली मेम्बर्स या फिर हम रिलेटिव्स बोल सकते हैं वो भी उनसे दूरी बना लेते हैं, डिस्टेंस मेंटेन कर लेते हैं। She offers him food and she also know the little things about the Manohar. यहाँ पे दिखाया गया है कि किस तरह से जो मनोहर है वो उनसे मिलने आता है काफ़ी टाइम बाद, लेकिन फिर भी उन्हें याद है कि मनोहर को कैसी टी पसंद है, उसे सूप पसंद है या फूड में उसे खाने में क्या-क्या पसंद है। वो छोटी-छोटी चीज़ों को जानती है जो कि मनोहर को पसंद होता है। ये शो करता है कि जो पूरन मौसी हैं उनके दिल में मनोहर के लिए बहुत ज़्यादा स्पेस है, वो उसे अपने बेटे की तरह प्यार करती हैं। ये उनके लविंग नेचर को प्रेजेंट करता है। She gets shocked when she listen that Vimla's husband died. जब मनोहर बताता है कि उसके पिता की डेथ हो गई है, वो दोबारा से पेन में चली जाती है। अब यहाँ पे पेन में जाने का रीज़न ये होता है कि डेथ के बाद कोई उसे नहीं बताता कि जो विमला का हस्बैंड है उसकी डेथ हो गई है, और उसे ये बात आज पता चलती है इतने सालों बाद। यहाँ पे दिखाया है कि जो रिलेटिव्स हैं वो किस तरह से पूरन मौसी को इग्नोर करते हैं, वो बताते भी नहीं हैं, ना तो वो अपने हैप्पीनेस में उन्हें इन्वॉल्व करते हैं और ना ही वो उन्हें अपने सैडनेस में इन्वॉल्व करते हैं या फिर कोई भी इस तरह की बातचीत उनसे करते हैं। यहाँ पे जो हमारा करेक्टर मनोहर है वो गिल्टी फील करता है इस मोमेंट के लिए और उसको रियलाइज़ होता है कि जो हुआ वो ठीक नहीं था और एटलीस्ट अपनी हैप्पीनेस और सैडनेस तो शेयर करनी चाहिए पूरन मौसी के साथ, लेकिन वो अब कुछ नहीं कर सकता क्योंकि वो पास्ट था। दोबारा से जो पूरन मौसी हैं, she feels the same pain जैसा कि पेन उन्होंने स्टार्टिंग में फ़ील किया था जब उनके ब्रदर इन लॉ के बेटे ने बोला था उन्हें अकेला छोड़ने के लिए, और अभी जो मनोहर है उसका, उसने जो बताया कि उसके फादर की डेथ हो गई है, लेकिन यहाँ पे पूरन मौसी को कुछ नहीं पता था।
तो ये दोनों सिचुएशन या ये दोनों जो बच्चे होते हैं वो उनको एक तरह से ही समझती है कि जिस तरह से उस लड़के ने ब्रदर इन लॉ के बेटे ने मुझे पेन दिया था, उसी तरह से मनोहर ने भी एक पेन दे दिया होता है पूरन मौसी को। Presently Puran Mausi is an old age widow है वो, और अपने सर्वाइवल के लिए, अपने सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए ही लड़ती रही हैं। उनका जो सर्वाइवल है वो बहुत ज़्यादा हार्ड है। हार्डली वो अपने घर को मैनेज करती हैं, अपने, अपनी बेसिक नीड्स रिक्वायरमेंट को फुलफ़िल कर पाती हैं। तो ये स्टोरी यहीं पे ख़त्म हो जाती है फ्रेंड्स। अगर हम इसके title की बात करते हैं Very Lonely she, तो यहाँ पे स्टार्टिंग ऑफ the story से लेके एंड ऑफ the story में एक ही चीज़ दिखाई गई है कि किस तरह से जो पूरन मौसी हैं वो अकेली हैं और लोनली को शो किया है करेक्टर्स के थ्रू, जैसे कि उनके हस्बैंड ने उनको इग्नोर कर दिया, छोड़ दिया, फिर वो अकेली हो जाती हैं। आफ्टर that उनके पेरेंट्स की डेथ हो जाती है, देन she was alone. और उसके बाद जब मनोहर आता है तो वो बताता है कि उसके फादर की डेथ हो गई, और तभी भी ये बात उन्हें कई सालों बाद पता चलती है, स्टार्टिंग में उन्हें नहीं बताया जाता है। Then also she was alone. तो जो इग्नोरेंस है और जो लोनलीनेस है इस स्टोरी में प्रेजेंट किया गया है पूरन मौसी के करेक्टर्स के थ्रू। अगर हम इसके themes की बात करते हैं तो इसमें इग्नोरेंस को दिखाया गया है, इग्नोरेंस को दिखाया गया है कि किस तरह से इग्नोर किया गया पूरन मौसी को उनकी कंप्लीट लाइफ में, चाहे वो कोई भी हो, हस्बैंड हो या सिस्टर हो या फिर बाकी जो रिलेटिव्स हैं, उन्होंने हमेशा उन्हें इग्नोर किया, अपनी हैप्पीनेस और सैडनेस में उनको कभी भी इन्वॉल्व नहीं किया। नेक्स्ट थीम इसमें लोनलीनेस को लिया जा सकता है कि वो स्टार्टिंग ऑफ the story से लेके एंड ऑफ द स्टोरी में दिखाया गया है कि वो अकेली ही हैं, उनके साथ रहने वाला या उनसे अपनी हैप्पीनेस या सैडनेस को शेयर करने वाला कोई भी नहीं है। स्ट्रगल को प्रेजेंट करता है, करती है ये स्टोरी। स्ट्रगल दिखाया गया है पूरन मौसी का कि किस तरह से वो स्टार्टिंग में जब यंग एज पे थी तो भी काम करती थी अब सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए और ख़ुद अर्निंग करती थी, और अभी भी वो लाइफ में अपनी बेसिक नीड्स को, अपनी बेसिक रिक्वायरमेंट्स को फुलफ़िल करने के लिए स्ट्रगल ही कर रही हैं। नेक्स्ट थीम इसमें दिखाया गया है कि जो मॉडर्निटी है वो वैनिश कर रही है रिलेशंस को। मॉडर्निटी की बात यहाँ क्यों बोली गई है, क्योंकि बेसिकली ये जो पूरन मौसी हैं ये विलेज में रह रही होती हैं और जो मनोहर और विमला जो इनकी बहन और उनका बेटा है ये शहर में सेटल्ड होते हैं। तो जो इनका इकोनॉमिक स्टेटस होता है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है उसमें। और दूसरा रीज़न ये भी है कि जो पूरन मौसी है उनको फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं मिलता उनकी लाइफ में, उनके हस्बैंड से या फिर उनके पेरेंट्स के पास भी बहुत ज़्यादा मनी नहीं होती कि जिससे वो अपनी फाइनेंशियली रिक्वायरमेंट को फुलफ़िल कर सके। यहाँ पे दिखाया गया कि सोसाइटी में अगर आपके पास इकोनॉमिक स्टेटस अच्छा नहीं है तो जो लोग हैं वो आपको इग्नोर करते हैं और जो रिलेशंस होते हैं, जो रिलेटिव्स होते हैं आपके, वो जो रिलेशंस बनाते हैं हम लोग अपनी लाइफ में वो वैनिश हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं।
सो ये स्टोरी यहीं पे ख़त्म होती है friends. If you like the video and like the presentation, so like, share and subscribe my channel. Be with us, good bye and take care friends.